अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं टेक विद शहजाद। आज की video specially Tecno Camon sixteen S E इसके रिव्यू के ऊपर है। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस की। तो इसको अगर इसको प्राइस को देखा जाए तो एक ही वेरिएंट में लॉन्च किया गया है पाकिस्तान में, सिक्स जी बी रैम के साथ one twenty eight G B internal storage है इस फ़ोन की, और ऑफिशियल रिटेल प्राइस इसकी है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड रुपीज़, और डिस्काउंट के साथ मार्केट में डेफिनेटली मिल रहा है, तकरीबन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक आपको मिल जाएगा ऑफलाइन ऑनलाइन मार्केट में। और अगर इस फ़ोन की रीसेल वैल्यू को देखा जाए तो एक साल यूज़ करने के बाद तकरीबन पंद्रह हज़ार रुपये का फिर भी सेल हो जाएगा, तकरीबन दस हज़ार रुपया लॉस करेगा एक साल यूज़ करने के बाद। Tecno Camon sixteen S E ये फ़ोन तीन कलर्स में लॉन्च किया गया है। क्लाउड वाइट कलर में, ये जो आप देख रहे हैं, और दूसरा कलर है प्योरेस्ट ब्लू, और थर्ड कलर इसका है मिस्टी ग्रे कलर में। दोस्तों अगर TECNO Camon sixteen S E इसका कंपैरिजन अदर ब्रांड्स के साथ किया जाए जो कि मार्केट में इसी प्राइस में अवेलेबल हैं, तो क्या ये फ़ोन अच्छा है कि नहीं? क्योंकि इन्फिनिक्स के पास है जी नोट सेवन और हॉट टेन भी है इन्फिनिक्स के पास आजकल, और इसके अलावा रियलमी के पास सी सेवनटीन है, और ओप्पो के पास है जी ए थर्टी वन, और सैमसंग के पास है ए ट्वेंटी वन एस, और रेडमी के पास, शाओमी के पास है रेडमी नाइन। तो इन तमाम स्मार्टफोन्स को अगर ओवरऑल कंपेयर किया जाए तो इनमें से जो नंबर वन पे जो बेस्ट आता है ओवरऑल ओवरऑल फीचर को मिला के, तो रेडमी नाइन इन सब में से बेस्ट मुझे लगता है, मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है। लेकिन रेडमी नाइन में कुछ चीज़ें अच्छी नहीं हैं जो कि इस फ़ोन में अच्छी हैं, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। Camon sixteen S E के अगर गेमिंग परफॉर्मेंस को देखा जाए तो Camon sixteen S E में मैंने PUBG प्ले करके देखा है और इसकी परफॉर्मेंस को चेक किया है काफ़ी देर, तकरीबन तीन से चार घंटे मैंने इस पर PUBG प्ले की है। तो ये जो प्रोफेशनल गेमिंग के लिए प्रोफेशनल जो है प्लेयर्स, उनके लिए तो ये वाला फ़ोन बिल्कुल रेकमेंड नहीं किया जा सकता। और अगर तो आप नए प्लेयर हैं, अगर आप सीख रहे हैं तो फिर इस पर PUBG आप सीख सकते हैं, चला सकते हैं, लेकिन ये प्रोफेशनल्स के लिए मुझे तो अच्छा नहीं लगा, क्योंकि कम से कम क्योंकि इसमें मैक्सिमम जो ग्राफिक सपोर्ट है वो स्मूथ के साथ अल्ट्रा की आती है, और इसमें कोई मुझे इतना गेमिंग परफॉर्मेंस इसकी अच्छी नहीं लगी इस फ़ोन की। दोस्तों Camon sixteen S E इसकी अगर बैटरी परफॉर्मेंस को देखा जाए तो बैटरी परफॉर्मेंस मैंने इसकी देखी है, मैंने इसको पहले तो चार्जिंग पे लगाया है। अगर हम इसको बीस मिनट चार्जिंग पे लगाते हैं तो टेन परसेंट बैटरी इसकी चार्ज होती है, क्योंकि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट ज़रूर करता है एटीन वोल्ट तक, लेकिन जो साथ बॉक्स में अडाप्टर आया है वो टेन वोल्ट का है, और मैंने टेन वोल्ट का जिसके साथ अडाप्टर है उसी के साथ चार्ज किया है, तो ये ट्वेंटी मिनट्स में टेन परसेंट बैटरी इसकी चार्ज हुई है। और ये बैटरी भी जल्दी ड्रेन होती है इसकी, पता नहीं क्या वजह है, I don't know, लेकिन ये फ़ोन इतना हीट नहीं होता, नॉर्मल है। लेकिन इसमें इस प्राइस में टाइप सी चार्जिंग स्लॉट होनी चाहिए थी, जो कि इसमें माइक्रो यू एस बी कनेक्टर दिया गया है। ये भी ये भी इसका थोड़ा सा ड्रॉबैक है, क्योंकि इस प्राइस रेंज में अब टाइप सी कनेक्टर आने लग गया है।
TECNO Camon sixteen S E की ड्यूरेबिलिटी को अगर देखा जाए तो ये फ़ोन नो डाउट एक सॉलिड फील देता है और अच्छी इसकी ग्रिप भी अच्छी है, लेकिन बटन्स तक इजीली एक्सेस ज़रूर है, लेकिन फिंगरप्रिंट तक इजीली एक्सेस आपको नहीं मिलती इसमें, क्योंकि ये फ़ोन को अगर हम दरमियान से पकड़ते हैं तो फिर आप फिंगरप्रिंट तक एक्सेस ले सकते हैं। और ओवरऑल इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है मुझे अच्छी लगी है, लेकिन इसमें प्रोटेक्शन के लिए कोई गोरिल्ला ग्लास वगैरह नहीं लगाया, क्योंकि इस प्राइस रेंज में गोरिल्ला ग्लास अभी दिया जा रहा है कुछ ब्रांड्स की तरफ से। लेकिन ओवरऑल अगर इसके डिस्प्ले को भी मैं डिस्कस कर लूँ साथ, तो डिस्प्ले इसका इस प्राइस रेंज में इसका डिस्प्ले इतना अच्छा नहीं है। F H D plus display इस प्राइस में होना चाहिए था, क्योंकि ये जो जस्ट एच डी डिस्प्ले दिया गया है ये इसका एक ड्रॉबैक है, इसमें जो डिस्प्ले है इसका अच्छा नहीं है। लेकिन इस प्राइस रेंज में आपको बहुत काफ़ी ब्रांड्स हैं जहां पर अच्छा डिस्प्ले मिल सकता है, लेकिन इसमें I don't know क्यों इन्होंने इतना अच्छा डिस्प्ले नहीं दिया और इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा रखी है इस फ़ोन की। दोस्तों TECNO Camon sixteen S E इसकी कैमरा परफॉर्मेंस को देखते हैं तो ये कैमरा परफॉर्मेंस कुछ ऐसे है कि मैंने इसका कैमरा यूज़ किया है और इसका कैमरा जितने भी अभी इसके कंपैरिजन में ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल हैं उन सब में जो कैमरा अच्छा है वो इसी फ़ोन का है। नो डाउट कि इन्होंने कैमरे पे मेहनत की है और ये अगर मैं इसको कहूँ कि ये कैमरा फ़ोन है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि इसका रियर कैमरा और फ्रंट कैमरा इसके जो फीचर्स हैं बहुत आउट क्लास हैं। और इसमें लेकिन एक चीज़ मुझे समझ नहीं आई, इसमें अड़तालीस मेगापिक्सल का जो कैमरा दिया गया है उसमें भी ten x hybrid zoom support दी गई है। वो एक अजीब सी बात है, शायद कोई नई टेक्नोलॉजी आई हो, जैसे कि टेवस ट्रेडमार्क का कुछ तो कुछ असर तो हुआ है इसमें। और ये कैमरा इसका नो डाउट के इस फ़ोन का फ्रंट और रियर कैमरा अच्छा है। अगर इस फ़ोन के आई ओ एस की या इसको जो सॉफ्टवेयर है उसकी अगर बात की जाए, ऑपरेटिंग सिस्टम की बात की जाए, तो इसका ऑपरेटिंग सिस्टम अच्छा कस्टमाइज़ किया हुआ है और अच्छा मुझे लगा, इसके फीचर्स भी काफ़ी बेहतर हैं। Operating system definitely Android ten पे बेस करता है और ओवरऑल इसका जो इसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है एक अच्छा है, लेकिन इसमें जो सी पी यू है जी सेवेंटी हीलियो दिया गया है जो कि इस प्राइस रेंज में कुछ हल्का है, यानी कि थोड़ा सा बेहतर होना चाहिए था। ओवरऑल जी पी यू परफॉर्मेंस इसकी इतनी बेस्ट नहीं है, गेमिंग के लिए तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। TECNO Camon sixteen S E अगर इसकी सिक्योरिटी की बात की जाए तो इसमें फेस अनलॉक की सिक्योरिटी भी दी गई है और रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। तो रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर अब यूज़ करना मुझे कुछ मुश्किल लगता है और डेफिनेटली लोगों को भी मुश्किल लगता होगा, क्योंकि ये फ़ोन थोड़ा सा हैंडी नहीं है और सिंगल हैंड यूज़ करना भी इतना ईजी नहीं है, और इसलिए फेस अनलॉक की सिक्योरिटी इसकी काफ़ी फास्ट है, जो कि मुझे एक अच्छी चीज़ लगी है। तो आपको डेफिनेटली फेस अनलॉक की सिक्योरिटी यूज़ करनी चाहिए अगर आप ये फ़ोन यूज़ कर रहे हैं तो। और अगर ओवरऑल मैं इस फ़ोन को फाइनल इसका ओपिनियन दूं तो मेरा इस फ़ोन के बारे में जो फाइनल ओपिनियन ये है कि ये एक कैमरा फ़ोन है और इसमें कुछ भी नहीं है, जस्ट एक कैमरा फ़ोन इसको कहा जा सकता है। इस प्राइस रेंज में एक अच्छा कैमरा अगर आपको चाहिए तो आप ये वाला फ़ोन परचेज़ कर सकते हैं। अगर आपको कुछ गेमिंग परफॉर्मेंस चाहिए तो ये बिल्कुल भी ना परचेज़ करें। ओवरऑल मैं इसको यही कह सकता हूँ कि कैमरा फ़ोन है। तो ये था आज का इस फ़ोन का रिव्यू।